लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए हिंदी फिल्म जगत में आज रनवीर सिंघिक ऐसा नाम बन गए हैं जिसकी अदाकारी आपको पसंद हो या नहीं लेकिन आप उन्हें कताई नजरन दाज नहीं कर सकते हैं वह जिस समारों में भी मौजूद होते हैं वहां की पूरी लाइम लाइट चुडा लेते हैं वह अपनी भावनाएं खुले और पर जाहे करते हैं बीते शनिवार को उन्होंने एक पुरसकार समारों में अपनी प्रस्तुती दी वहीं इस दोरान रनवीर नग गोविंदा के प्रतिक खुल कर अपनी इज़ दाहिर की और कहा कि उन्हीं की वजह से वे हभिनेता बने हैं इसके साथ ही रनवीर नग गोविंदा को उनकी सभी फिल्मों के लिए शुक्रिया अदा भी किया क्यूंकि वे उनकी ही फिल्में देखकर बड़े हुए हैं रनवीर की इस दिखाई उसने मुझे अंदर से छू लिया है तुम्हारे इस व्यवहार से मेरे शब्द खत्म हो चुके हैं एक अच्छे इंसान और अभिनिता होने के लिए तुम्हारी तारीफ में कहने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है अभिनिता ने आगे लिखा तुम्हारे दिल मे मेरे प्रती इस इज़त के लिए धन्यवाद मैं प्रार्थना करता हूं कि इस इंडस्ट्री के तुम अगले सुपर स्टार बनो मैं तुम्हें तुम्हारी फिल्मों के जर्येयर्श इंडस्ट्री का नया सुपर स्टार बनते हुए देख भी सकता हुँ मैं यह पहले भी कह चुका हूँ लगातार तुम्हारी तरकी देखकर काफी खुशी होती है तुम्हारे भविशे के लिए शुब कामनाएंगा और तलब है कि रनवीर अपने करियर के शुरू से कई मौतों पर गोविंदा को अपना आदाश बता चुके हैं वह कई मंचों पर उनकी डांस स्टाइल कापी करते हुए भी देखे गए हैं दोनों फिल्म के लदिल में भी साथ काम कर चुके हैं साल 2014 में रिलीज हुई इस फिल्म को मिली जुली प्रतिक्रिया आवासिल हुई थी फिल्म में रणवीर और गोविंदा की दिल्चस्प के मिस्ट्री देखने को में ली थी